Hello everyone, you all are watching IASPCS Simplified. आज है 16 मार्च। 16 मार्च के Current Affairs को हम लोग देखेंगे। बेसिकली Current Affairs मेरा ऑलरेडी इंक्लूड करता है स्टैटिक, static facts को, उस न्यूज़ से रिलेटेड static facts को मैं डालूंगा। सोर्स जो होता है वो मेरा PIB India, the Hindu and the Indian Express के जो भी Current Affairs मिलते हैं स्टैटिक एज वेल एज जो, जो डायनेमिक पोर्शंस होते हैं उसको मैं Current Affairs के रूप में आपको देता हूँ, ठीक है ना। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए you can join my Telegram Channel IASPCS Simplified. तो without any delay, without any बकवास, let start with 16 March Current Affairs, ठीक है। तो जो आज की पहली न्यूज़ है ना, वो आपको अटल टिंकरिंग लैब के बारे में है। अटल टिंकरिंग लैब के बारे में हम लोग अटल टिंकरिंग लैब को एक एक करके समझेंगे और आखिर क्यों ये हमारे लाइफस्टाइल में, हमारे इनोवेशंस में, हमारे रिसर्च में ज़रूरत है, इसको समझते हैं। तो देखिए, अटल टिंकरिंग लैब जो होता है ना, इसको स्टेब्लिश किया गया है स्कूल्स में, इंडिया के स्कूल्स में, across India under the Atal Innovation Mission, AIM कहते हैं इसको। अटल इनोवेशन मिशन के एम्बिट में अटल टिंकरिंग लैब को स्टेब्लिश किया गया है। तो इसका विजन क्या है, पहले हम ये समझते हैं आखिर अटल टिंकरिंग लैब एटीएल का विजन क्या है। तो बेसिकली इसका विजन ये है कि कल्टीवेट करना है लगभग 1 मिलियन चिल्ड्रंस को इंडिया में as a neoteric innovators. Neoteric innovator, आप इनोवेटर्स एक टर्म है जिससे आपको ये पता चलेगा कि जो नए नए आविष्कार होते हैं ना, नए नए जो इनोवेशंस होते हैं, उसकी तरफ ओरिएंट करना है हमें कम से कम 1 मिलियन स्टूडेंट्स को, बच्चों को, ठीक है ना। इससे क्या होगा, हमारा in future R and D पे काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ेगा। इन फ्यूचर हमारे पास इनोवेशंस के बारे में ख्याल आएगा, डिग्रीज, टेंथ में कितने मार्क्स हैं, ट्वेल्थ में कितने मार्क्स हैं, इस पर फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। अब देखिए, बेसिकली इसका जो मेन, अगर हम ऑब्जेक्टिव की बात कर लें तो ये आपको इसका मेन ऑब्जेक्टिव है to foster curiosity, creativity and imagination in young minds. आप देखते हो जैसे कोई एक छोटा बच्चा है ना आपके घर में, तो वो ज़बरदस्त अजीब अजीब सा क्वेश्चन पूछता है। यूट्यूब का ज़माना है, मेरा खुद का भांजा मेरे से पूछता है, मामा ये ब्लैक होल क्या होता है, फिर इसमें कैसे स्टार फॉल कर जाता है, ये सब क्वेश्चन उसके दिमाग में कैसे आ रहा है। अभी देखिए जो इंटरनेट का एक जो मीडियम मिला है उनको, आप एक चीज़ समझिए, इंटरनेट नेगेटिव एस्पेक्ट है तो पॉजिटिव भी बहुत ज़्यादा चीज़ है। अगर पॉजिटिव, अगर आप, अगर आपकी माइंडसेट पॉजिटिव है, अगर आप पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहे हो तो इंटरनेट आपको, आपके लिए एक बहुत बड़ा वरदान साबित हो सकती है, ठीक है। तो ये इनोवेशंस आइडियाज़ जो उसके दिमाग में आ रहा है ना, इसको यूज़ करना है किस तरीके से, इसी क्यूरियोसिटी को यूज़ करना है, इसी क्रिएटिविटी को यूज़ करना है, इसी इमेजिनेशंस को यूज़ करना है हमारे यंग माइंड्स के, और आगे हमको इसको और स्किल्स में कन्वर्ट करके डिज़ाइन माइंडसेट में कन्वर्ट करना है। डिज़ाइन माइंडसेट हो जाएगा, कंप्यूटेशनल थिंकिंग हो जाएगा, लाइक कैलकुलेटिव थिंकिंग हो जाएगा, एडाप्टिव लर्निंग हो जाएगा, जैसे किसी, किसी भी चीज़ों को अडॉप्ट कर लेना, समझ लेना तुरंत में, ठीक है। फिजिकल कंप्यूटिंग भी ईजी हो जाएगा। तो ये हमारा अटल टिंकरिंग लैब का बेसिक, ये बेसिक उसकी रीजंस है, ये बेसिक ऑब्जेक्टिव्स हैं। अब हम लोग बात करें तो एटीएल जो है अटल टिंकरिंग लैब, ये अम्ब्रेला मिशन के अंदर आई है और वो अम्ब्रेला मिशन है अटल इनोवेशन मिशन।
ठीक है ना। ये एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है जो फोस्टर करेगा कल्चर, किस किस चीज़ की कल्चरल, अ, फोस्टरिंग करेगा, तो वो करेगा एंटरप्रेन्योरशिप जो होता है और उसके इनोवेशंस को फोकस करेगा, ठीक है ना। इंडिया में ये बहुत पहले बात हो जानी चाहिए थी, लेकिन अब चलो ठीक है, लेट आए दुरुस्त आए, बात सही है। चलिए हम लोग आगे इसमें देख लेते हैं कुछ कुछ चीज़ें। तो देखिए अटल इनोवेशन लॉन्च किया गया था एटीएल सारथी। एटीएल सारथी को लॉन्च किया है किसने, तो Atal innovation mission AIM, AIM ने लॉन्च किया है अटल, अटल एटीएल सारथी को, जिसको अटल टिंकरिंग लैब सारथी कहते हैं। अब देखिए एटीएल सारथी को लॉन्च किसने किया है, तो नीति आयोग ने किया है। नीति आयोग जो थिंक टैंक है इंडिया का, इंडियन गवर्नमेंट का, ठीक है। आपको कमेंट सेक्शन में बताना नीति आयोग के सीईओ कौन है अभी, और मेंबर्स के कुछ नाम लिख पाओ तो लिख देना, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या होगा, कंप्रिहेंसिव सेल्फ मॉनिटरिंग फ्रेमवर्क बनाया जाएगा। किस चीज़ के लिए, तो स्ट्रेंथ करेगा ecosystem of Atal tinkering lab के इकोसिस्टम को और स्ट्रेंथन करेगा। एटीएल सारथी जो है, अटल टिंकरिंग लैब सारथी जो है, वो ATL mission, Atal tinkering mission को और सॉलिडिफाई करेगा और स्ट्रेंथन करेगा और मजबूत स्थिति में पहुंचाएगा और, और ये श्योर करेगा कि हाँ एटीएल जो चल रहा है अटल टिंकरिंग लैब वो सही चल रहा है कि नहीं, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए बहुत सारे फंड्स आ गए कॉलेज में, स्कूल्स में, अब स्कूल वाले ही लुटेरे हो गए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, तो इसको श्योर करेगा एटीएल सारथी। अब हम लोग बात करें तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि ये क्यूरियोसिटी को फॉस्टर करता है एटीएल, क्रिएटिविटी पे फोकस करेगा and imagination of young minds को फोकस करेगा। और एटीएल सारथी जो है ना वो चैरियोटर की तरह बिहेव करेगा, जो इनेबल करेगा अटल टिंकरिंग लैब को कैसे एफिशिएंट एंड इफेक्टिव होना है। तो आप समझ लीजिए अगर कोई भी प्रोजेक्ट आई है, अगर उसको गाइडेंस देखने वाला नहीं हो, अगर एक, अगर उस पर कोई ना कोई चैरियोटर ना हो, उसको फोकस करवाने वाला ना हो, तो वो प्रोजेक्ट धीरे धीरे फेल कर जाती है। तो एक तरीके से ये रेगुलेट, रेगुलेट करेगा उनको चीज़ों को कैसे आपको यूज़ करना है, ठीक है ना, किसी भी चीज़ों को कैसे आपको इंप्लीमेंट करना है, इंड्यूस करना है। अगर हम लोग बात कर ले मिशन डायरेक्टर भी कौन है अटल इनोवेशन मिशन के, तो वो है डॉक्टर चिंतन वैष्णव जी। तो आपको ये चीज़ याद रखना है एज ए static fact, ठीक है ना। <clears throat> अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट पे। अब जो सेकंड है अशोक लेलैंड, नाम तो आप लोगों ने सुन रखा होगा। तो इन्होंने अनाउंस किया है कि all women production line at Hosur plant, Hosur कहाँ पे है, ये तमिलनाडु की एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे लगाएँगे, जहाँ पे पूरी की पूरी वुमेन इन्वॉल्व होगी उस प्रोडक्शन लाइन में। प्रोडक्शन लाइन कहने का मतलब प्रोडक्शन जहाँ पे होगा इंजन्स की, बॉडीज़ की एंड ऑल की, ठीक है ना। एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ कि सबसे पहली बात नहीं है, इस, इस ऐसे Current Affairs का क्या यूज होता है। एक तो आपको स्टैटिक पोर्शन में डायरेक्ट देखने को मिल जाएगा वन लाइनर्स एग्जाम में, या फिर आप इसको मेंस में यूज कर सकते हो। जैसे आप एग्जांपल दे सकते हो वुमेन एम्पावरमेंट में कैसे बढ़ावा दे रहा है, तो उसको आप प्राइवेट सेक्टर इन्वॉल्वमेंट कैसे है वुमेन एम्पावरमेंट में, तो आप इसको दिखा सकते हो कि अशोक लेलैंड ने अनाउंस किया है एक all India women, all women production line का at Hosur plant, Hosur is in Tamil Nadu and all this that, ठीक है। तो आपको Daily Current Affairs का क्या वैल्यू होता है, Daily Current Affairs का यही तो वैल्यू होता है ना कि आपके अंदर क्या वैल्यूज एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा मटेरियल्स जो ऐड होंगे वही यूज होगा आपके मेंस में, वही यूज होगा आपके, आपके Current Affairs सेगमेंट में, तो ये होना चाहिए।
ठीक है। तो अस-, अशोक लेलैंड ने अनवेल किया है all women production in Tamil Nadu. अगर हम लोग बात करें तो अशोक लेलैंड क्या करती है, वो हैवी व्हीकल, कमर्शियल व्हीकल को बनाती है, हैवी, हैवी कमर्शियल व्हीकल्स को बनाती है, जिन्होंने बताया है कि वो प्रोड्यूस करेंगे इंजन्स, बेसिकली इंजन्स, उनके मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी कहाँ पे, तो हाउजर में, जो कि तमिलनाडु में है, वो कंप्लीट ऑपरेट किया जाएगा वुमेन एम्प्लॉयज़ के द्वारा। ये काफ़ी अच्छा स्टेप है to empower, to sign the capacity और कैपेबिलिटी ऑफ, ऑफ वुमेन्स। अब देखिए बेसिक है, हमें पता ही है कि इसको इंट्रोड्यूस इसीलिए किया गया है कि हमें ये बताना है कि प्रमोट करना है कि वुमेन एम्पावरमेंट एंड उनको इनकरेज करना है कि वो भी किसी भी रोल के लिए फिट बैठ सकती हैं, ठीक है ना। किसी भी रोल के लिए मतलब मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में भी वो फिट बैठेंगी, बैठ सकती हैं। अशोक लेलैंड का ये फ्लैगशिप कंपनी है। फ्लैगशिप कंपनी कौन है? हिंदुजा ग्रुप। उन्होंने ये सेट किया है न्यू लाइन, पहला लाइन जिसमें 80 वुमेन एम्प्लॉय एक साथ काम करेगी एट फ्लैगशिप, मतलब इनिशियल मोड में, ठीक है ना। एक चीज़ समझिए, ये इनिशिएटिव जो चलाया गया है ना, उसमें एक ब्रांड फिलोसफी को ऐड किया गया है, कोई मंजिल दूर नहीं, as we aim to upskill and generate employment for these womens. तो कोई मंजिल दूर नहीं, इसकी टैगलाइन समझ लीजिए, इसकी पंचलाइन समझ लीजिए। तो वुमेन्स के लिए ऑल वुमेन प्रोडक्शन स्कीम लाया गया है अशोक लेलैंड, जो कि एक इनिशिएटिव है, बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव है, ठीक है ना। चलिए अब मूव करते हैं। देखिए एक चीज़ समझिए कि आरबीआई ने अलाउ, अलाउ किया है बैंक्स को क-, कितने कंट्री से, तो 18 कंट्री से टू ट्रेड इन रुपी। तो आप समझिए, देखिए रुपीस की वैल्यू कब बढ़ेगी। रुपीस की वैल्यू बढ़ने का मतलब ये हुआ कि जब आप ट्रेड करोगे रुपीस में, आप क्या करते हो, ट्रेड करते हो डॉलर्स में, रूबल में, ट्रेड करते हो, अ, अमेरिकन पैसे में और यूके के करेंसी में, पाउंड में करते हो। लेकिन एक चीज़ समझिए आप, जब तक आपके करेंसी का इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा ना इंटरनेशनल ट्रेड के लिए, तब तक आप स्ट्रांग नहीं होगे। तो कैसे होगा ये? तो ये होगा जब आप गाइडलाइंस निकालोगे, जब नए नए इनोवेटिव मेथड्स को निकालोगे। जैसे क्या हुआ, रशिया से ऑयल आ रहा है अभी जम के, क्यों ऑयल आ रहा है? रशिया के पास क्राइसिस है अभी, उसको भेजना ही पड़ेगा, सस्ते दामों में भेज रहा है। इंडिया ने कहा ठीक है आप भेजो, मैं आपको आपकी पेमेंट इंडिया में ही करूंगा, इंडियन रूपी में करूंगा। तो आप समझिए कुछ मेथड्स आपको डेवलप करने पड़ेंगे, कुछ तरीके निकालने पड़ेंगे, कुछ मजबूरियों का फ़ायदा उठाना पड़ेगा, जिससे इंडियन करेंसी को थोड़ा सा स्ट्रेंथन मिले, ठीक है। तो आरबीआई ने भी अलाउ किया है लगभग 18 कंट्रीज़ को कि आप ट्रेड कर सकते हो इंडियन रूपी में, ठीक है। तो जो कुछ फॉरेन बैंक्स हैं 18 कंट्रीज़ के, टू ओपन वोस्ट्रो अकाउंट, एक वोस्ट्रो अकाउंट होता है किस चीज़ के लिए, to settle international trade in rupees. तो देखिए वोस्ट्रो अकाउंट का एक कंसेप्ट होता है। मान लीजिए एसबीआई की ब्रांच यहाँ है और रशिया में उसकी ब्रांच नहीं है। मान लीजिए ये ब्रा-, बैंक ए है, रशिया में बैंक बी है, ये मैं रशिया की बात कर रहा हूँ और ये मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ। तो बैंक ए की ब्रांच बैंक बी में नहीं है, लेकिन बैंक ए क्या कहेगा, ठीक है मैं आपको अलाउ करता हूँ कि आप बैंक बी में जमा करो पैसे और मैं उसको ले लूँगा। तो ये एक तरीके का एक आराम से एक्सपोर्ट करने का, करेंसी में का ट्रांसफ़र करने का एक ईजी वे है। इसको मेजॉरिटली हम यूज़ तब करते हैं जब कोई भी ब्रांच नहीं मिलेगी आपको फॉरेन कंट्री में।
नॉस्ट्रो एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है आवर्स, हमारा, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक कोई एक बैंक ए है जिसके पास कोई ब्रांचेस नहीं है रशिया में, लेकिन बैंक बी चाहता है कि मुझे कुछ ट्रांसफर करने हैं, दोनों आपस में एक वॉन्स्ट्रो अकाउंट की फॉर्मेशन करेंगे और ट्रांसफर करेंगे। क्लियर हो गया। जैसे मान लीजिए देखिए आप, Indian traders imports oil from Russia trader, oil तो इंपोर्ट कर रहा है लेकिन किस तरीके से करेगा, तो देखिए इंडियन ट्रेडर इंडियन रुपीज में दिया, रशिया के वोस्ट्रो अकाउंट में डाल दिया पैसा, इंडियन बैंक में रशिया का अकाउंट, मैं फिर से बोल रहा हूं इंडियन बैंक में रशियन अकाउंट, भाई खोल दो, क्या दिक्कत है, आपस में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है हमारी। तो बैंक ने क्या किया कि ठीक है ऐसी बात है तो मैं इंडियन बैंक में, मान लीजिए मेरे रशिया में ब्रांच नहीं है, तो आईएनआर में आप जमा करो रशिया के वोस्ट्रो अकाउंट में जो कि इंडियन के बैंक में है, हो गया। इसी तरीके से रशियन के जो ट्रेडर है उन्होंने ऑयल भेज दिया इंडियन ट्रेडर को। अब क्या होगा, रशियन बैंक जो होगा ना वो सेटलमेंट कर देगा रूबेल में। इन्होंने इंडियन ट्रेडर्स ने एक अकाउंट बनाया जिसको वोस्ट्रो अकाउंट कहें, रशियन अकाउंट होगा लेकिन इंडियन बैंक में होगा, उसके बाद ये ट्रांसफर हो जाएगा इजीली। समझ रहे हो कितनी अच्छी कंसेप्ट है। तो ये अठारह कंट्रीज में अलाउ किया गया है, आरबीआई ने अलाउ किया है बैंक्स को। तो अठारह कंट्री कौन कौन सी हैं याद रखने की जरूरत नहीं, एक बार सुन लीजिए, ध्यान रहना चाहिए अगर आप किसी भी अच्छे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। Botswana, Fiji, Germany, Guyana, Israel, Kenya, Malaysia, Mauritius, Myanmar, New Zealand, Oman, Russia, Seychelles, Singapore, Sri Lanka, Tanzania, Uganda and United Kingdom. ठीक है, अब हम देखें मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है भगवत करत इन्फॉर्म किए हैं राज्यसभा में कि जुलाई 2022 में गवर्नमेंट ने ये सेटअप किया है कि एक mechanism to settle international trade in rupees. तो ये जो वोस्ट्रो अकाउंट का जो कंसेप्ट है ना, ये बहुत ही बेहतरीन कंसेप्ट है। अगर ये इंप्लीमेंट हो गया, हालांकि ये तो आया था क्राइसिस में, लेकिन ये चलने लगा, अगर चलने लगा तो हमारा इंडिया का रुपीज़ भी अच्छे इफेक्टिव वे में आ सकता है कहीं पे भी। ठीक है, ये अच्छा कंसेप्ट है। अब देखिए एक लॉन्ग रन का डिस्प्यूट है, मैकमोहन लाइन, आपको पता है इंडिया चाइना डिस्प्यूट। तो यूएसए का क्या है ना, यूएसए स्थिर बैठ, बैठ नहीं सकता है, यूएसए को चाहिए कहीं ना कहीं वॉर, कहीं ना कहीं इंटरफेरेंसेस। तो यूएसए ने कह दिया है कि भाई हम रिकॉग्नाइज करते हैं कि जो मैकमोहन लाइन है ना वो इंटरनेशनल बाउंड्री है, किसके किसके बीच में, तो वो है international boundary between China and Arunachal Pradesh, that is India. लेकिन भाई चाइना कहता है कि ऐसा कैसे, तिब्बत तो हमारा शुरू से पार्ट था। इंडिया कहता है भाई तिब्बत को तुमने, तुमने हड़प लिया है, तिब्बत तो तुम्हारा था ही नहीं। <clears throat> तो जब तिब्बत तुम्हारा नहीं था तो अरुणाचल कैसे हो गया भाई? तिब्बत को तो तुमने लूटा, तुमने छीना, तो तिब्बत को तुम छीन लिए तो अरुणाचल में तुम्हारा कैसे अधिकार हो सकता है? चाइना कहता है नहीं नहीं, अरुणाचल के लोग मेरे जैसे शक्ल के दिखते हैं तो वो मेरा एरिया है, हर चीज़ मिलता है तो वो मेरा एरिया है। तो एक मैकमोहन लाइन बनाया गया था जो इंडिया को सेपरेट करता है तिब्बतियन लाइन से, लेकिन चाइना उसको मानता नहीं है। लेकिन यूएस क्या है, चुल मस्ती है इनको, यूएस ने कहा है कि हम रिकॉग्नाइज करते हैं मैकमोहन लाइन को एज इंटरनेशनल बाउंड्री। अब ये बात रही कि इससे क्या फ़ायदा है, देखिए एक स्ट्रेंथ मिलती है, अगर कोई किसी को सपोर्ट कर रहा है ना तो एक आपको लाइन मिलता है। जैसे चाइनीज टाइपी है, ताइवान है, ताइवान को बहुत लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, उनको मानना है कि हाँ चाइना का ही प्रोविंस है। लेकिन जो अगर मान लीजिए कोई इसको, कोई इसको एक्सेप्ट कर लिया तो उससे क्या होगा, एक पॉजिटिव इंपैक्ट जाएगा इस सोसाइटी में, कंट्रीज़ में कि हाँ ये अलग एक इंडिपेंडेंट कंट्री है।
तो आप देख सकते हो ये हमारा प्यारा भारत है। फिर आपको ये डिफरेंट डिफरेंट वैलीज है। ये जो रेड कलर की देख रही है ना आप, यहाँ पे थोड़े से इशूज चलते रहते हैं। इस ये जो रेड लाइन है यही है मैकमोहन लाइन, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। यूनाइटेड नेशन ने रिकॉग्नाइज किया, ये तो न्यूज़ था, इसी न्यूज़ को लेकर के अभी ये करंट न्यूज़ में फिर से फ्लोट करने लगा, तो हम लोग समझते हैं। तो इंटरनेशनल बाउंड्री बनाया गया चाइना एंड अरुणाचल प्रदेश में एक बाईपार्टिज्म सीनेट रिजोल्यूशन पास किया गया था, जो देखा था Arunachal Pradesh as an integral part of India, USA का, ठीक है। अब हम लोग बात करें तो मैकमोहन लाइन जो है ना वो डिफाइन करता है क्लियर बाउंड्री को, line between India and China को। अब ये लाइन किनके द्वारा डिजाइन किया गया था, डिटरमाइन किया गया था, तो किया गया था सर हेनरी मैकमोहन जी के द्वारा। उस वक्त के फॉरेन सेक्रेटरी थे गवर्नमेंट ऑफ ब्रिटिश इंडिया में। याद रखिए ब्रिटिश इंडिया जहां से भी लिफ्ट किया वहां पे इशूज हुए हैं बाउंड्री के। उनका स्ट्रैटेजी यही था, एक बार लूट के ले जाओ, लूट के ले जाने के बाद उनको उलझा दो किसी छोटे मोटे लड़ाई में। तो यही हर जगह किए हैं वो। आप देख लो आज भी पैलेस्टाइन इशू, कहीं पे भी कोई भी इशू देख लो आपको देखने को मिल जाएगा। अब अगर हम लोग कुछ फैक्ट्स की बात कर लें तो मैकमोहन लाइन की लेंथ एटी नाइन्टी किलोमीटर्स की है, लेकिन चाइना इसको एक्सेप्ट नहीं करता है। और मैकमोहन लाइन जो था ना वो रिजल्ट था शिमला ट्रीटी जो 1914 में हुआ था उसका, जो कि हुआ था इंडिया एंड तिब्बत गवर्नमेंट के बीच में। उस वक्त तिब्बत था, तिब्बत सेपरेट था, लेकिन चाइना इसको एक्सेप्ट नहीं करता इस एग्रीमेंट उस लाइन को। अब थोड़ा सा और जान लेते हैं आखिर शिमला ट्रीटी क्या था। शिमला ट्रीटी साइन किया गया था किसके किसके बीच में, तो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ इंडिया गए थे और तिब्बत के गए थे। एक क्लियर डिमार्केशन बनाया गया था 1914 में कि देखो भाई ये तुम्हारी बाउंड्री है, ये मेरी बाउंड्री है, इधर इंडिया रहेगा और उधर आप रहोगे तिब्बत। तिब्बत काफ़ी सॉफ्ट था, काफ़ी स्मूथ था, काफ़ी वेल फंक्शनल था, लेकिन वीक था। तो याद रखिए वीक नहीं रहना है, आप डिसिप्लिन्ड हो अच्छी बात है, आपके पास कैपेबिलिटी अच्छी बात है, लेकिन वीक नहीं रहना है। लेकिन चाइना में चाइनीज़ कोई भी रिप्रेजेंट नहीं किया था इस, इस चीज़, इस ट्रीटी को, इस एग्रीमेंट को नहीं माना था। और उस ट्रीटी के समय में चाइनीज़ का ये कहना था कि ये ट्रीटी को एकदम नहीं मानते हैं, क्योंकि ये, ये एग्रीमेंट को ही नहीं मानते क्योंकि तिब्बत उनका पार्ट है। तो शिमला ट्रीटी के अकॉर्डिंग क्या हुआ था, अकॉर्डिंग मैकमोहन लाइन को क्लियर बाउंड्री बनाया गया था इंडिया एंड चाइना के बीच में। अब चाइना कह सकते हो आप। इंडिया, इंडिया के बिहाफ से the British ruler considered Tawang of Arunachal Pradesh and the southern part of Tibet as part of India and which was also agreed by the Tibetans. तो जो सदर्न पार्ट है, तवांग वैली है, जो तिब्बत की सदर्न पार्ट है ना, उसको इंडिया माना गया था अरुणाचल एज, एज अरुणाचल प्रदेश। तो तिब्बतियंस जो थे उस वक्त वो भी इस पे एग्री कर गए थे, ठीक है ना। अब इस वजह से तवांग रीजन जो अरुणाचल प्रदेश का है, आखिर मेन डिस्प्यूट तो वही है ना तवांग रीजन वाला। देखिए तवांग रीजन ही तो मेन डिस्प्यूट का कारण बनता है ना। अब कुछ तिब्बतियन के जो पार्ट हो गए वो इंडिया कंसिडर कर लिया कि ठीक है मेरा है, तिब्बतियन भी मान गए ठीक है चलो ये एरिया जो है वो इंडिया का ही पार्ट है, और एक लाइन बना दिया गया मैकमोहन लाइन। लेकिन फिर आए हमारे चाइनीज़ लोग, चाइनीज़ भाई लोग बोलते हैं नहीं भाई ऐसे नहीं होता है, ये हमारे जैसे दिखते हैं हमारा है क्योंकि तिब्बत हमारा है, ठीक है। अब चाइना क्यों नहीं एक्सेप्ट करता है? चाइना के अकॉर्डिंग तिब्बत ऑलवेज उसका इंटीग्रल पार्ट रहा है टेरिटरी का, तो जो तिब्बत से रिप्रेजेंटेटिव गए थे वो ऑथराइज नहीं थे, तो ऐसे कोई एग्रीमेंट को वो एक्सेप्ट नहीं कर सकता है।
1950 में चाइना फुल्ली ऑक्यूपाइड तिब्बत, 1950 में कंप्लीटली ऑक्यूपाइड कर लिया तिब्बत को। अब चाइना अप्रूव नहीं करता है, ना ही एक्सेप्ट करता है मैकमोहन लाइन को। इसी वजह से चाइना ऑल्सो आर्ग्यू करता है कि China was not involve in the Simla agreement, therefore the Simla agreement was not binding on it. तो कोई बाइंड, कोई बाइंडेशन नहीं है, कोई बाउंड्री नहीं है कि इसको फॉलो करना ही करना है, ठीक है। तो यह था शिमला ट्रीटी के बारे में, यह था मैकमोहन लाइन का डिस्प्यूट, ये है यूएसए का बीच में फिर से उंगली करना। तो आप समझ लीजिए इन चीज़ों को। अब इसी तरीके से हम लोग नेक्स्ट Current Affairs पे मूव करते हैं। चलिए, एक अच्छा सा खूबसूरत सा Current Affairs है। जम्मू एंड कश्मीर में एशिया की लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन को सेटअप किया गया है, ओपन किया गया है पब्लिक के लिए 19 मार्च के दिन श्रीनगर में। 19 मार्च को खुलेगी एशिया की सबसे longest tulip garden Jammu and Kashmir में। एशिया की लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन है, जम्मू कश्मीर में खोली जाएगी और टूरिस्ट भी इसमें आ सकते हैं अब आराम से। अब इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। इस गार्डन का नाम इंदिरा गांधी ट्यूलिप गार्डन है, जो कि एशिया का लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन है कश्मीर में, जो ओपन होगा पब्लिक के लिए मार्च 19 के लिए 2023 में। अगर आप कश्मीर जा रहे हो तो आप विजिट कर लो। गार्डन जो स्प्रेड है कहाँ से कहाँ तक, तो डल लेक से लेकर के जबरावन हिल्स तक फैला हुआ है। यह गार्डन आपको लगभग 1050 कनाल्स दैट इज 15.2 हेक्टेयर्स तक फैला हुआ है और लगभग 50,000 ट्यूलिप्स, देन थ्री साढ़े तीन lakh tulips and now we have 15 lakh tulips हैं उसमें। आप समझ लीजिए कितनी बड़ी, कितनी सुंदर लगती होगी वो, ठीक है। इसको पहले हम लोग सिराज बाग के नाम से जानते थे। Indira Gandhi memorial tulip garden was open 2008 में खोला गया था इसको। उस वक्त के चीफ मिनिस्टर थे अर्स्टवाइल जम्मू एंड कश्मीर के, जो श्री स्टेट के श्री गुलाम नबी आज़ाद जी, जिसके लिए मोदी जी ने आँख आँसू बहाया था, याद होगा आपको, तो याद रखिएगा। तो उस वक्त के सीएम थे ये 2008 में, तब इसको खोला गया था और उस वक्त इसका नाम सिराज बाग रखा गया था। सिराज मतलब सर पे ताज होता है, ठीक है। अब देखिए हम लोग नेक्स्ट Current Affairs में मूव करते हैं। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग Current Affairs है। डेनमार्क जो है ना, देखिए आप बहुत सारे इंडेक्स देखते होंगे, happiness index, this and that, तो डेनमार्क काफ़ी टॉप पे रहने की कोशिश करता है, पीस इंडेक्स ये सब में। तो डेनमार्क पहली कंट्री है जो इंपोर्ट करेगा, इंपोर्ट मतलब लाना होता है अपने कंट्री में, सी ओ टू को इंपोर्ट करेगा। <clears throat> आप बोलोगे अरे यार सी ओ टू को इंपोर्ट कर लेगा तो, तो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ जाएगी। देखिए एक होता है ग्लोबल वार्मिंग गैसेस, ठीक है ना, तो जो ग्रीन हाउस गैसेस होता है ना, उसमें पोटेंशियल होता है अर्थ पे कोई भी अगर ट्रैप हो चुका है हीट को, तो उसको और ट्रैप करने की कैपेबिलिटी होती है, ठीक है। ऊपर से सनरेज आया, ग्रीन हाउस गैसेस ने एक, एक ब्लैंकेट फॉर्मेशन कर लिया, सन आया, फिर लॉन्ग वेव आपको टेरेस्ट्रियल से टकराया और रिटर्न जब होने वाला होता है तो वो री रिफ्लेक्ट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे एक ब्लैंकेट मिल जाता है उसको। तो सी ओ टू क्या होता है ना, सी ओ टू में भी ग्रीन हाउस गैसेस की बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। आ, तो पहली बार डेनमार्क ऐसी कंट्री है जो इसको इंपोर्ट करेगा, बोलेगा लाओ भाई मुझे दो कुछ पैसे, मुझे दो, मैं तुम्हारे इस गंदगी को लेता हूँ और डंप करूँगा। तो आप समझ लो डेनमार्क किस हद तक जा रहा है, कितने अच्छे पॉजिटिव वे हैं। और कहाँ पे बरी करेगा? अंडर सी में, सी के सी में बरी करेगा। डेनमार्क ने इनॉग्रेट किया है प्रोजेक्ट को to store carbon dioxide 1800 metre beneath the North Sea, North Sea के 1800 मीटर अंदर तक इसको डंप करेगा। ये फर्स्ट कंट्री है in the world to bury C O two imported from abroad, जो बाहर से सी ओ टू लाएगा और अपने कंट्री में बरी करेगा, पहली कंट्री है ये।
अब देखिए नॉर्थ सी वाला रीजन देख सकते हैं, यूके यहाँ पे है, फिर नॉर्वे, डेनमार्क। आ जाइए इसकी बात कर लेते हैं। अच्छा एक चीज़ और आप बताइएगा मेरे को, यूके, ग्रेट ब्रिटेन और ब्रिटेन आयल्स तीनों में क्या अंतर है? मैंने एक शॉर्ट्स में इसको बता रखा है, आप उसको देख सकते हो, लेकिन अगर आपको पता हो तो डिफरेंस मेरे को करंट, करंट, अ, कमेंट में डाल देना। अब देखिए नॉर्थ सी को ही क्यों चुना गया, क्योंकि ये सुटेबल है इस टाइप के प्रोजेक्ट्स के लिए, क्योंकि इस रीजन्स में ऑलरेडी बहुत सारे पाइपलाइंस हैं एंड बहुत सारे पोटेंशियल स्टोरेज साइट्स हैं जो बहुत दिन से, लगभग डिकेड से ऑयल्स एंड गैस का प्रोडक्शन कर रही है, ठीक है ना। अगर आप, अ, एक्टिव हो तो बताओ मेरे को तापी गैस लाइन पाइप कहाँ कहाँ से गुजरती है। अब देखिए कुछ डेनमार्क के बारे में फैक्ट्स जान लेते हैं। तो डेनमार्क के बारे में ऑफिशियल नेम क्या है, किंगडम ऑफ डेनमार्क। और गवर्नमेंट किस तरीके की है, तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है यहाँ पे। कैपिटल आपको कोपेनहेगन है, प्राइम मिनिस्टर मेटे फ्रेडरिक्सन है, पॉपुलेशन लगभग आपको 58 लाख है एंड, uh, ऑफिशियल लैंग्वेज डैनिश है, करेंसी क्रोन है, एरिया आपको सोलह हज़ार छः सौ छः सौ अड़तीस स्क्वायर माइल है। और हम लोग डेनमार्क की बात करें तो इनॉग्रेट किया प्रोजेक्ट को store carbon dioxide 1800 metres beneath the North Sea. ये अभी बहुत न्यूज़ में रहने वाली है क्योंकि ये बहुत ही यूनिक कंसेप्ट है। और नॉर्थ सी के बारे में अब ये न्यूज़ में आ गई है तो आपको नॉर्थ सी के बारे में हर एक चीज़ जानना है, नॉर्थ सी किससे किससे बाउंड्री बनाती है। तो आप देखिए यूके के साथ, बेल्जियम के साथ, फिर ब्रुसेल्स, बेल्जियम के साथ, मतलब ब्रुसेल्स समझ लीजिए, बेल्जियम समझ लीजिए, फिर नॉर्वे के साथ, डेनमार्क के साथ, ठीक है, जर्मनी के साथ। तो आपको खुद पूरी के पूरी मैप पे आपको घूमना पड़ेगा एक बार, क्योंकि मैप बेस्ड क्वेश्चन है तो क्वेश्चन एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हो डायरेक्ट मैप से। <clears throat> अब हम लोग चलते हैं, एक ऑपरेशन चलाया गया बोल्ड कुरुक्षेत्र। आपको कभी भी कोई ऑपरेशन हो उसके बैकग्राउंड थोड़ी सी थोड़ी सी जान लीजिएगा और किसके किसके बीच में कंडक्ट होता है, किस किस कंट्री, कौन कौन सी कंट्री इन्वॉल्व होती है वो समझ लीजिएगा, बहुत जरूरी है, उससे ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आप अगर कल्चरल टाइज की बात हो, इंटरनेशनल रिलेशन की बात हो, कैसे इंटरनेशनल रिलेशन में हमारा रिलेशन चल रहा है उस कंट्री के साथ पर्टिकुलरली, तो हम लोग इसको एक बार कोट कर देंगे तो ज़्यादा इफेक्टिव होगा आंसर, ठीक है। तो ऑपरेशन बोल्ड कुरुक्षेत्र है ना, ये एक बायलेटरल आर्मर ट्रेनिंग साइज है जो कि हेल्ड किया गया छः मार्च से लेकर तेरह मार्च के बीच में। कहाँ पे किया गया था? जोधपुर मिलिट्री स्टेशन में किया गया, इंडिया में। तेरहवां इटरेशन था और सिंगापुर आर्मी और इंडियन आर्मी दोनों ने पार्ट लिया था, Singapore army and Indian army ने। अब दोनों ने फर्स्ट कमांड में पोस्ट एक्सरसाइज, पहले कमांड में इसको वो किया था। अगर हम इसकी बात करें तो Indian army and Singapore army के बीच में काफ़ी ज़्यादा इससे एक होता है ना डिल्यूजनल इशूज होते हैं वो हटते हैं। अब देखिए तो यहाँ पे कौन कौन इन्वॉल्व था, तो बटालियन फोर्टी सेकेंड बटालियन जो था वो Singapore armoured regiment as well as Indian army के आर्मर ब्रिगेड भी मिले हुए थे इसमें। बस यही चीज़ समझना है, इससे ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है इसमें। अब कुछ थोड़ा सा हिस्ट्री जान लेते हैं, आखिर कब स्टार्ट हुआ। तो बोल्ड कुरुक्षेत्र जो है वो बायलेटरल एग्रीमेंट है, ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया। ये Indian army and Singaporean army के बीच में होता है, जॉइंट आर्मी ट्रेनिंग साइज है। आर्मी आपको याद रखना है बोल्ड आर्मी।
और इसको सबसे पहली के, पहली बार कैरी आउट किया गया था 2005 में। ये long standing bilateral defence connection है दो कंट्री के बीच में, दो नेशंस के बीच में, जो स्ट्रेंथ करता है coordination between the two forces, regular interactions between the two defence establishment, also take high level visits, policy discussions, courses and other professional exchanges. तो रिश्ते को और गहरा करने के लिए एक्सरसाइज किया जाता है, ठीक है। यही था हमारा बोल्ड एक्सरसाइज। अब देखिए आज का लास्ट करंट अफेयर है, अमिताभ, अमितावा मुखर्जी जो है वो अज्यूम किए हैं additional charge of NMDC, national mineral development corporation के सीएमडी, ठीक है। तो NMDC director finance has given the additional responsibility of chairman cum managing director CMD. Mukherjee as an, ये पहले इंडियन रेलवे अकाउंट सर्विसेज में थे, 95 बैच के ऑफिसर थे। इनको, इनका मास्टर जो कॉमर्स में किया गया है, ये किस, किस कॉलेज से पढ़े हैं, तो गुरु घासीदास विश्वविद्यालय बिलासपुर से पढ़े हैं और साथ साथ में ये कॉस्ट अकाउंटेंट भी रह, रह चुके हैं। इनका लीडरशिप बहुत टाइम के साथ एनएमडीसी जो स्टील लिमिटेड के साथ इनका जुड़ाव बहुत दिन से था और अब इसको एनएमडीसी लिमिटेड की सीएमडी की पोस्ट दे दी गई है। इनका एरिया का एरिया एक्सपर्टीज क्या है, project management, digital initiative and policy formulations, ठीक है। तो नाम आपको याद रखना है, एनएमडीसी के बारे में थोड़ा सा जान लेना है और हो गया। अब देखिए अगर आपको उसकी पीडीएफ चाहिए तो you can join my Telegram channel IASP simplified. अगर आपको कोई भी क्वेरी है किसी भी चीज़ से रिलेटेड तो आप I S P simplified at the rate Gmail dot com पर कर सकते हो। हमारी डेली की रेगुलर शेड्यूल चल रही है, मैंने ऑलरेडी Ghatnachakra की सीरीज पढ़ा रखी है, जनरल साइंस आप देख सकते हो जाकर के, मेरा साइंस बैकग्राउंड है तो आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा उससे। और भी बहुत सारी चीज़ें मैंने पढ़ा रखी है, अगर आप bpsc एस्पिरेंट हो तो, तो कुछ मस्त जुड़ना चाहिए, ठीक है ना। Thank you.